हेलो नमस्कार, मैं साकेत, आप देख रहे हो Heatme05. आज हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट। अगर वो Moratorium नहीं दे रहे हैं तो आप क्या कर सकते हो? आप जो करोगे उससे बैंक आपका कितना बिगाड़ सकती है, कितना बैंक वाले आपको डरा रहे हैं और क्या पॉसिबिलिटी है और क्या होता है, इसके बारे में हम लोग एक्चुअल बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में Moratorium का केस कितने दिनों से चल रहा है? अप्रॉक्स छः महीने से। मुझे याद है अगस्त के बाद लोग परेशान है कि उनको emi पे करना पड़ेगा, पैसे है नहीं, emi कहाँ से पे करोगे? अब बैंक वाले, रिकवरी एजेंट सारे आपको परेशान कर रहे हैं और जिसका भी आप यूट्यूब चैनल देखो, आप एक उम्मीद से देखते हो कि काश अब हमें Moratorium मिल जाएगा, काश कोई आज ऐसा न्यूज़ आएगा कि Moratorium मिल जाएगा, सुप्रीम कोर्ट ने आज ऐसा कुछ कह दिया होगा जिससे हमें Moratorium मिल जाएगा। पर क्या होता है? कुछ नहीं। यहाँ पे प्रॉब्लम यह है ना कि हम लोग सिर्फ वेट कर रहे हैं कि Moratorium आएगा और हमें मिल जाएगा। Moratorium नहीं आया तो क्या करोगे? आप पेमेंट कर दोगे? आपने अगस्त से ऐसे ही पेमेंट नहीं किया, आपके पास सैलरी नहीं आ रहा है, आपका बिजनेस ऑलमोस्ट ठप पड़ चुका है, पेमेंट कहाँ करोगे? मेरे एक मित्र थे, वो मुझे हमेशा बोलते थे, आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में काम करो, वहाँ हमेशा एक लूप होल होता है जहाँ से आप पैसे कमा सकते हो, क्योंकि हंड्रेड परसेंट ईमानदार कोई नहीं होता है। तो इस Moratorium और सुप्रीम कोर्ट और बैंक के जो माया जाल है, जो Moratorium नहीं दे रही, कल मैंने एक पोल रखा था, मैं आज भी रखूँगा। कल मैंने एक पोल रखा था कि कितने परसेंट लोगों को लगता है कि सुप्रीम कोर्ट हमें Moratorium देगा। तिरासी से ज़्यादा परसेंट लोगों ने कहा कि Moratorium हमें नहीं मिलेगा। पर मैं बता सकता हूं कि इसमें भी एक लूप होल है कि आप कैसे बिना emi payment किए आराम से Moratorium ले सकते हो। Moratorium मतलब क्या, आपको अभी emi नहीं देना है, बाकी इंटरेस्ट तो आपको लगता ही है, बाकी चार्जेस तो आप पे फाइन होते ही हैं, बस emi payment नहीं करना है। पर यहाँ पे लोगों के पास एक डर होता है कि सर अगर emi payment नहीं करेंगे तो हमारा चेक बाउंस करेगा, जिस पे लीगल एक्शन लिया जा सकता है। तो थोड़े दिन पहले अगर आपको याद होगा इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड, जिसमें जो बदलाव किए गए थे, जिसके तहत एक साल तक अभी कोई भी अगर चेक बाउंस होता है तो उस पर कोई लीगल कार्रवाई नहीं हो सकता। वो एक साल कब पूरा होगा? इकतीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को। और अगर आप इनडायरेक्टली देखो, मैं आपको मिसगाइड नहीं कर रहा, अगर आप इनडायरेक्टली देखो, अगर आपका चेक इकतीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक अगर बाउंस होता है, मतलब आप emi payment नहीं करते, अगर बैंक जाके आपके चेक को बाउंस कराएगा तो फाइनली कोर्ट में केस होने के बाद भी bank, N B F C company case हार जाएंगे और इनडायरेक्टली आपको Moratorium वैसे भी मिल रहा है। अब बात करते हैं कि अगर चेक बाउंस कराया जाए, क्योंकि बहुत सारे लोगों का शिकायत था कि बैंक वाले क्या करते हैं कि गलत अमाउंट, जितने का आपका LOAN होता है, मान लीजिए आपने दो तीन emi तो पे किए होंगे ना, पर बैंक वाले क्या करते हैं, पूरे LOAN अमाउंट का उसमें भर देते हैं, उसको चेक को बाउंस करा देते हैं। उस पर भी आप चैलेंज कर सकते हो, क्योंकि आपने emi पे किया उसका डेटा होता है। कहीं भी मत जाइए, अपने एप्लीकेशन पे जाइए, जिस भी कंपनी से LOAN ले रखा है उसके एप्लीकेशन पे जाइए, उनके पोर्टल पे जाइए, आप पासबुक प्रिंट करा के लाइए, उसमें डेटा मिलेगा कि आपने emi payment किया था। उसके बाद अगर चेक बाउंस कराया जा रहा है ई सी एस के नाम पे या चेक बाउंसिंग के नाम पे भी, तो इसमें ज़्यादातर जो फेवर किया जाता है, जो केस जीतते हैं वो कस्टमर ही जीत जाता है। यहाँ पे आज तक कोई बैंक और N B F C company case नहीं जीतेगा और जीतता भी नहीं है, इस बात के लिए निश्चिंत रहे। अगर दो साल दो साल तक मान लीजिए, वो एकदम वर्स्ट केस में बता रहे हैं, अगर आपने emi payment नहीं किया, आपका चेक बाउंस हो गया, बहुत ज़्यादा LOAN है, दो साल तक का सज़ा का प्रावधान है इसमें। और जहाँ तक मेरी जानकारी, अगर तीन साल से कम किसी को भी सज़ा होता है, बेसिकली होगा नहीं, क्योंकि कभी भी पचास लाख से कम के LOAN में बैंक ऐसे भी इंटरेस्ट नहीं दिखाता कि उसके पीछे उतना आदमी लगाया जाए, इतना फोर्स लगाया जाए, इतना टाइम लगाया जाए। फिर भी वर्स्ट केस में अगर आप पे मान लीजिए केस होता है, आपको सज़ा होता है, तो जहाँ तक मुझे पता है तीन साल से कम के जो केस होते हैं जिसमें जेल होता है, उसमें तुरंत बेल मिल जाता है। और ये छोटा सा केस होता है, इससे डरने की बात नहीं है। ये बहुत बड़े बड़े बात हुई, चलिए छोटा बात पे अगर आप emi payment अभी नहीं करते, मैं बता रहा हूँ, अगर आप emi payment नहीं करते तो बैंक लास्ट में परेशान होके आपको arbitration के लिए बुलाएगा, वहाँ पे दो पैनल बैठेंगे, उसके बाद भी आपका LOAN को माफ़ी किया जाएगा फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट तक। सिर्फ आपको इतना फोर्स किया जाएगा कि जो आपका प्रिंसिपल अमाउंट है उसको आप पेमेंट कर दीजिए। अब बात उठता है कि रिकवरी एजेंट इतना परेशान क्यों कर रहा है, क्योंकि उन पे भी बहुत ज़्यादा प्रेशर है। यहाँ पे प्रॉब्लम है कि जो कस्टमर होते हैं बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। तो प्लीज़ डरिए मत। अगर आपके पास अभी पैसा नहीं है, सुप्रीम कोर्ट नहीं सुन रहा, बैंक नहीं सुन रहा, आरबीआई नहीं सुन रहा, तो प्लीज़ अभी मत डरिए, emi मत पेमेंट कीजिए, कुछ नहीं होगा। अगर आपके साथ कुछ भी होता है, एक लीगल नोटिस जो आता है वो बैंक वाले अपने एडवोकेट से भेज देते हैं, जिसका कोई मतलब नहीं होता। सिंपल साधारण भाषा में कोई मतलब नहीं होता। हम खुद रिकवरी बैंक से एसोसिएट थे, मुझे पता है कि जिससे जितना टेंशन आपको है ना, उससे ज़्यादा टेंशन उस बैंक वाले को है। कुछ नहीं होगा, डरिए मत। किसी को कोई परेशानी है कमेंट कीजिए, मुझे बताइए, मैं आपसे ज़रूर उसके पे वीडियो बनाऊंगा और आपकी परेशानी को सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको अच्छा लगा। अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, इसी तरह की और वीडियो देखना चाहो तभी सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको लगता है कि कोई भी आपके फ्रेंड ऐसे डर जा रहे हैं तो उनको साथ ही वीडियो शेयर कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।